बहुभाषी कक्षा की पहली इकाई का अध्ययन करते समय विचार करें कि विविध भाषाओं वाली कक्षाओं में कोड स्विचिंग का कक्षा में इस्तेमाल कैसे किया जा सकता है। एवं इन बातों पर गौर करें, बच्चों को कक्षा में अपने घर की भाषा में बोलने के लिए आश्वासन की ज़रूरत होती है। पाठ पढ़ाने के लिए सहज बहुभाषी निर्देशों का होना महत्वपूर्ण है। स्कूल में पढ़ाते समय सभी विषयों के लिए मिश्रित भाषा का उपयोग समान रूप से ज़रूरी है।
मेरा मानना है कि नए सिद्धांतों को पढ़ाने और पाठ में अधिक रुचि लेने के लिए बच्चों को स्कूली भाषा के साथ उनकी घरेलू भाषा को मिलाकर बोलने देना बेहतर है। बच्चों को उन सभी भाषाओं में खुद को व्यक्त करने की अनुमति दी जानी चाहिए जिनमें वे सहज महसूस करते हैं। मैंने कीट पतंगों पर आधारित एक पाठ में ऐसा करने की कोशिश की।
टिड्डी ग्रासहॉपर्स चींटी एंट तितली बटरफ्लाई।
बहुभाषिकता का सहज रूप से प्रयोग किसी भी विषय के पाठ के लिए किया जा सकता है। उदाहरण के लिए, पर्यावरण संबंधित किसी पाठ को पढ़ाने के दौरान या मछली पर आधारित किसी पाठ के दौरान।
मैं इससे सहमत हूँ। किसी पाठ को समझाने और सिखाने के लिए कक्षा में बच्चों द्वारा बोली जाने वाली सभी भाषाओं का उपयोग करना एक अच्छा तरीका है। मेरे कई सहयोगी इसका उपयोग करते हैं। मैं इसे व्यवहारिक स्तर पर कक्षा में बहुभाषिकता का उपयोग कहूँगा। बहुभाषी संवाद हर पाठ को आसान बनाता है, फिर चाहे वह खेल के मैदान में हो या कक्षा में। मुझे तो यह भी लगता है कि जब बच्चे एक नई स्कूली भाषा सीख रहे होते हैं तो हमें कुछ गलतियों को नज़रअंदाज करना चाहिए जो नकारात्मक भाषा हस्तांतरण के कारण हो सकती हैं। यह जताना महत्वपूर्ण है कि वे जिन भाषाओं को जानते हैं, वे समस्या नहीं है, भले ही इससे कभी-कभी उन्हें अपने स्कूल की भाषा में खुद को व्यक्त करने के तरीके में परेशानी होती हो।
और वास्तव में हमें स्कूल के एक भाषी नियम का उपयोग करने पर फिर से विचार करने की ज़रूरत है। इस नियम से बहुभाषी बच्चों के लिए कक्षा में भाग लेना कठिन हो जाता है।
हाँ, जैसे ही बच्चे सज़ा का डर मन से निकालकर स्कूल में कई भाषाओं में बातचीत करने में सहज महसूस करने लगते हैं, वे खुद को और ज़्यादा व्यक्त करना शुरू कर देते हैं। वे स्कूली भाषा में वाक्य निर्माण के लिए नए शब्दों और स्वीकृत शब्द क्रम को चुनते हैं। भाषा सीखने की इस यात्रा में शिक्षक महत्वपूर्ण रोल मॉडल हैं।
हाथ धोना ज़रूरी है।
हाथ धोना ज़रूरी है।
इस मॉड्यूल में हमने इस बात पर विचार किया कि किस प्रकार विविध भाषाओं वाली कक्षाओं में कोड स्विचिंग का इस्तेमाल किया जा सकता है। हमने इन बातों पर गौर किया, बच्चों को कक्षा में अपने घर की भाषा में बोलने के लिए आश्वासन की ज़रूरत होती है। पाठ पढ़ाने के लिए स्वतःस्फूर्त बहुभाषी निर्देशों का होना महत्वपूर्ण है। स्कूल में पढ़ाते समय सभी विषयों के लिए मिश्रित भाषा का उपयोग समान रूप से ज़रूरी है।